नामस्कार जैगो मता विशो को अम सुरखिया YouTube चैनल को आप का स्वागत है आज का विशा है आलूम्नियम बर्तन का इतियास के बारे में आलूम्नियम बर्तन का केसे यूज हो आ, कहा आया और कब से आया इसका इतियास बहुत रोचक है हमारी सास्त्र में है रूपे का बर्तन, सोने का बर्तन, कंसा की बर्तन और मीटी का बर्तन, लोहे का भी बर्तन है लेकिन कहीं पे आलूम्नियम बर्तन नहीं है तो हमको सोचना पड़ेगा आलूम्नियम जब आमेरिका में उद्भावन हुई थी तो हमारी देश में क्यों नहीं होता हुआ हमारी भारत में अलम्यम क्यों उद्वाबन नहीं हुआता इसका कारण है सीधी सिवार जो चीज जो चीज हमारी देश का अबशक्तन नहीं था वो चीज हमारी देश में कोई बनाता नहीं था इसका कारण है हमारी सरीर को हमारी सरीर के मिट्टी का तत्तु है इसलिए हमारी सरीर को लोहे का और सोने चांदी जैसा बगेरा बगेरा का चाहिए शक्ती चाहिए इसलिए हम लोहे के बरतन में यूद कर रहे हैं सोने की गले में सोने पेहन नर रहे हैं इसलिए वो चाहिए था लेकिन जो आलूम्नियम बर्तन हमारी देश में नहीं था तो आपके मन में ये सवाल आ रही होगी तो आलूम्नियम बर्तन हमारे देश को कहां से आया तो ये बात में बताता हूँ जब इंग्लेंड में जो प्लेन बनाने के लिए हवाई जाहाज बनाने के लिए एक एसा धात्यू चाहिए था वो जैसे हवा में प्रेसर ना आये बहुत उचे में तो इसी के लिए वो आलूम्नियम आभिसका उद्भावन किये थे इसके बाद में क्या हुआ वहाँ के वईग्यानिक ने करीब 1803 में अब इसकर हो गया था इंग्लेंड में इसके बाद में इंगलंड के वईग्या निको ने बता दिया ये जो आलोम्नियम का बर्तन है आलोम्नियम में खाने की कोई चीज बर्तन बना नहीं सकते है और उसमें खाना नहीं पका सकते है इसी का फाइदा लेकर जब इंगलंड हमारी देश को सासन कर रहा था उनका नजर से हमारे जो जेल में बंदी थे जो हमारी देश का स्वाधिनता संग्रामी उनका नजर वे हमारी भारत देश का जो स्वाधिनता संग्रामी थे वो आत्वंबदी थे इसलिए वो क्या किया? न एक कानुन बनाया इसा कानुन था जो हमारी देश का जो जयल में जो इंग्रज़ जयल बनाये थे उसे में जो काईदी रहे थे उनको वो आत्तमभाधी समत्रे इसलिए उनको मारने की सादिस किये तो वो क्या किये यहां का जो जेल का खाना खाने के लिए जो बरतन आलूम्नियम का रूल बना लिए और बो रूल बन गया उसके बाद जो खाना खाने के क्या होता है आलूम्नियम बरतन से ना वो एक स्लो पईजन होता है आप एक काम करोगे आलूम्नियम बरतन से हाथ को नात पा rh पकाते हैं तो कितना अलॉम्नियम वह हमारी शरीर को जाता है और भूए स्पहुते हैं की इसलिए हमारी भारत में अभी ज्यादा वीमारी हो रहा है हाट गई दीनिश्ञन एज ब्लर्ड परेशर में हे और सबसे बड़ीमन टीब에 कोलेसिस टीब्री होता है कि क्या उखर चड़िये सबको सस्ता चीज चाहिए जिसका कीमत कम हो लोग वही यूज कर रहे हैं जैसे रिफाइंड ओयल जैसे अलूमिनियूम की बर्तन लेकिन जो कांसा और पीतल को बर्तन को लोग भूल गए हैं और हर घरमर में अभी छाई हो गई है तो इंगलंड वालों ने क्या किया वर्तन को जेल में यूज करने की कारण था जो जेल में रहे थे थे जो हमारी देस का स्वाधिनता संग्रामी वो इंगलंड की नजर से वो कईदी थे तो बृटिस वालों ने क्या गया उनको मारने के लिए बो जो वरतन से खाना दिया कि खाना देना कारणे न वो एक slow poison था बो जल से जल मरने के लिए कविदी को मारने के लिए प्लान था लेकिन काला क्रम के बाद बो हमारी घर के में घूज गई वो जो बरतन हमारी घर में भूज गया, अभी देखो किसी की घर में ज़्यादा कंसा और पितल का चीज नहीं है और जो चाकू में जो काटते हैं परिवाका जो सब्जी काटते हैं वो स्टील का होता है इसलिए सोचो हमारी सरीर में अभी जो लोहे और सोना और चांदी का जो सक्ती चाहिए था वो नहीं मिल रहा है हमारी सरीर को आलूम्नियम की जहरिला चीज मिल रहा है तो आप सोचो आपकी घर में आप भी ज़्यादा आलूम्नियम की बरतन यूज कर रहे हो होटेल हो, वीभाओ, भोजी हो, जहां भी जाओ, वहां पे अलूम्नियम में आप हाथ एक अलूम्नियम की चीज से बरतन से जोर से हाथ घिसलो, देखो आप हाथ में भी अलूम्नियम लग जाता है तो सोचो हमारी रोज जो खाते हैं हमारी सरीर को कितना अलुम्नियम जाता है और वो जो अलुम्नियम हमारी सरीर को जाता है वो किडिन फेल करता है दीमाइक हैंब्रेज करता है, ब्लाड प्रेसर आता है, डाइबिटीस आता है और टीवी को लाइसेज टीवी भी मेरी होता है तो ये बात ही हमारी देश में जो चीज सरीर के लिए अच्छा नहीं है जिसका वईग्यानी करण अच्छा नहीं है वो हमारी देश में कभी बनता नहीं इसलिए हमारी देश में आलूम्नियम नहीं बना था क्योंकि उन लोगों को पता था जो हमारा मुनी रूशी, जो हमारी घ्यानी, हमारा जो पहले आभीष कारगत थे, उद्भावन कारगत थे, उनको पता था ये चीच हमारी सरीलिय अच्छा नहीं है, इसलिए वो आलूम्नियम बनाए नहीं थे, अभी ब्रहत सवाला रहे हैं, जब ब्रिटीस हमारी देश को नहीं आते तो हमारी देश बहुत पिछे रहता तो यह सवाल है जब ब्रिटीस हमारी देश को नहीं आते तो हमारी देश बहुत पिछे रहता तो वो हमारी धर्व ग्रंथ हमारी जो मुनिरुसी लिखित जो ग्रंथ है और जो हमारी सोईदेशी हमारा सोजदे सीखेती वो क्यों नस्ट किये और हमारी देश को बरबाद करने के लिए क्यों हमारी जमिन को बंझर करने के लिए क्यों Kirkinasak और जो ईडिय ब्यूज करने के लिए बाध्यात्यात्ता मुलक क किये क्योंकि उनको पता था भारत सबसे स्रेश्ट है उनको गुलाम बनाने के लिए उनका जो संस्कुरुती और उनका सिख्या वेवस्ता इनको मिट्टी में दफलाना है इसलिए वो हमारी देश को बरबात करने के लिए हमारी सिख्या वेवस्ता, हमारी मंदीर, हमारी सब को विगड़ दिये तो आप सोच रहे हैंगे मैं जो अलुमियम बरतन के बारे में बोला मैं जूटा बोल रही हूँ नहीं, मैं भारत माता की कसम लेता हूँ कभी जूटा नहीं बोलता आप अपनी जो देश का जो बहर कोई देश में जो राज्ये में होता है वहाँ पे जो हमारा ड्रॉक्स का एक लैब होता है वहाँ पे आलुमियम की बरतन की सच्चाई जान लो, नहीं तो गूगुल सर्च में भी आप पता ले सकते है तो आपके मरी ये प्राथना है आप सुधर जाए और अपनी घर को अपनी परिवार को, अपनी बच्चा को, अपनी गाओं को और अपनी देश को बचाने के लिए आज से ये संकल्प लीजिए घर्व से आलुमियम बरतन की बिधाई कीजिए इनको कवाडे से बेज दीजिए क्यूंकि वो आलुमियम की बरतन से ज्यादा कीमत है आपकी सरीर क्यूंकि आपकी सरीर एक ऐसा है वो एक ल्याब है और वो शरीर को आप मजबुत रखने के लिए घर में से एक जहरीला चीज जिसका नाम है आलुमियम बरतन इसको घर से हटाईए तो ये कहकर मैं आज आपसे बीदा लेता हूँ आपको मेरी पुमिष्टर प्रणाम और आपके लिए मेरा ये पर्थना जय जवान जय किसान बंदे मातरम भारत माता की जय मैं यहां से बीदा लेता हूँ मैं रोज जैसे नए नए आपके लिए वीडियो लाता रहूँगा आप इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेट में केजिए और आपको की चीजिए के बारे में नए नए वीडियो चाहिए आप मुझे बताइए तो दिन रात आपके के लिए मैं बहुत कोशिश करता हूँ आपको से यहां पे में विदा लेता हूँ जय भारत बंदे मातरम और एंभारत बंदे में जय जय उता हूँ झाल झाल